नमस्कार बच्चो एक वर फिर से आप सभी का शुवागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल दपीसीय मुजर में जारखन गोड़ आटवी नोवी और इगारवी के टर्म टू एक्जाम को लेकर करके एक बहुत ही बढ़ी अपडेट सामने आरी है बच्चो जैक के दुवारा एक नोटिस जारी क्या गया है उस नोटिस में बताया गया है कि आप सभी के टर्म टू की एक्जाम जून में होगा और साथ इसाथ क्लास 11 का जो मैथ और बाइलोजी का पेपर लिख हुआ था बचो उसका भी आप जून में एक साथ एक्जाम लिया जाएगा तो इस नोटिस में क्या बताया गया है जून में आप सभी का एक्जाम कब तक होने की समामना है सारा कुछ आपको इस वीडियो में जनकारी मिलेगी अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और वीडियो जरा सभी इंफोर्मेटिव रहे तो वीडियो को दोस्तों में सेर जरू करेगा बचो तो चलिए देखते हैं उस नोटिस को आप लोग यहाँ पे देख सकते बचो जारखन एकडमिक काउंसिल राची क्लास 11 इंटर्मेडियेट पर्थम वर्च की परिच्छा 2022 से सबंदित आयसक सुचना देखे बचो एदत दुआरा सभी प्लस टू महाविदियानों के परधानों छात्र छात्राओं येवं उनके अभिवावक तथा सम्मंदित पदाधिकारियों को सुचित किया जाता है कि क्लास 11 के टर्मों की परिच्छा के लिए दिनाक 9-25-2022 को पर्थम पाली में अव्जित वेकलपिक विशे, ऑफ्षनल सब्जेक्ट मैस और बायीलोजी की परिच्छा को रद किया जाता है रदविश्यों की परत्म सारवधिक परीच्छा आनि कि टबोन की परिच् Clerc 11 के लिए रआउजीत होने वाली ट हूं तु इहां पे किलीर इवम्हेर कंद the तो टर्म टू की परिश्चा है बचो ओ लिया जाएगा ठीक है तो कब लिया जाएगा टर्म टू की परिश्चा मई में तो आपका पॉसिवल ही है नहीं ठीक है क्योंकि मई में आपका चुनाव है बचो 29 मई तक आपका चुनाव है और अच्छार संगीता लगा हुआ है परिश्चा नहीं होने वाला है और ना ही कोई भी रूटीन जारी किया जाएगा और नियम है कि आपका परिश्चा से पंद्रों जिन पहले रूटीन जारी किया जाएगा बचो ठीक है तो पंद्रों जून तक आप सभी की परिश्चा नहीं होगी पंद्रों जून के बाद ही आप सभी की परिच्छा होगी बचो अगर हो भी होगी भी तो 15 जुन से आप सभी की बोर्ड परिच्छा टर्म्ट की अस्टार्ट होगी ठीक है बचो देखिए और आगे क्या लिखा गया है आपको दिखाता हूँ परवात कबर के निउस्पेपर का देखिए बचो जैक ने करेंकर देखिए बच्छा सैब्षी कि परिच्छा अब इन दो मिसीओं की परिच्छा नीकी सकेंड की परिच्छा की साथ है . डुटीय ठेंड की परिच्छा जून में प्रस्तावी में टृट ही और क्लासकेण स्टेट ने की बच्छा जून में होगी दूधों देखिए की संभावना है बचो तो त्यारी में आप जुड जाए अभी सही अगर आप त्यारी करना चाहते तो कमेंट पर बताईएगा अभी सही आपकी टर्म 2 की परिचा की त्यारी शुरू की जाएगी ताकि आप एकजाम में बेहतर कर सकते जिस प्रकार से टर्म 1 की त्यारी जाएगी तो अगर आप चैनल पर नहीं है बचो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो इंफ्रमेटिव तो दोस्तों में से जरू करें ताकि सभी को इस न्यूज के बारे में पता चल सकते ठीक है तो आप आप लोग भी त्यार हो जाएए बच्छो एक मेहना का समय जादा नहीं होता है इस बार आपका सब्जेक्टिव है अब्जेक्टिव नहीं है आपको लिखना पड़ेगा वहाँ ठीक है तो लिखना पड़ेगा तो ज्यादा त्यारी करना पड़ेगा तभी आप बेहतर तर term 2 की term 1 की त्यारी करवाए गई थी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बचो धन्यवाद